नमस्कार दोस्तों, चाइना ने जो करोड़ों डॉलर का इन्वेस्टमेंट वाटर वॉर प्लान में किया था वो अब डूबता हुआ दिखाई दे रहा है चाइना को, जिसकी वजह से चाइना द्वारा अब रिसेंटली स्टेटमेंट आने शुरू हो चुके हैं। देखो हुआ कुछ ऐसा है, थोड़े समय पहले चाइना के वाटर वॉर प्लान के खिलाफ भारत सरकार द्वारा arunachal प्रदेश के अंदर डिफेंस में कई सारे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बनाने के लिए प्रॉमिस किया गया था। इवन कई सारे प्रोजेक्ट को मंजूरी दे दी गई थी। आप यहां पर देख सकते हो तेरह हजार करोड़ का एक प्रोजेक्ट लोहित नदी के ऊपर बनने वाला था। वहीं दूसरी तरफ बारह और हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट को अप्रूवल दिया गया था और इन्हें अलॉट किया गया था तीन सरकारी कंपनियों को, ताकि चाइना को काउंटर किया जा सके। और ये जितने भी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट थे ये ब्रह्मपुत्र नदी या उनकी ट्रिब्यूटरी के ऊपर देखने को मिल रहे थे। कुल मिला के जितने भी प्रोजेक्ट थे ये भारत के डिफेंस के लिए थे। बट अब चाइना को दिक्कत होते हुए इसलिए दिखाई दे रही है क्योंकि चाइना का जो वाटर वॉर प्लान है वो पूरी तरीके से फेल हो रहा है, जिसके कारण से चाइना के फॉरेन मिनिस्टर द्वारा रिसेंटली स्टेटमेंट आए हैं कि भारत के पास में कोई अधिकार नहीं है कॉन्टेस्टेड बॉर्डर रीजन के अंदर सामान को या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने का। हालांकि चाइना खुद देपसांग प्लेन के आसपास, अक्साई चिन के अंदर कई सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट डेवलप कर रहा है जो कि इंडियन टेरिटरी है। और चाइना का कहना ऐसा है कि arunachal प्रदेश जो ऑफिशियली इंडिया की ही टेरिटरी है, पर चाइना इसके ऊपर क्लेम करता है। चाइना का कहना यह है कि भारत जो है वो arunachal प्रदेश के अंदर कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट नहीं बना सकता। तो दोस्तों यहां पर बात आती है कि चाइना के कंसर्न क्या है, ये वाटर वॉर प्लान क्या था, भारत ने क्यों इतने सारे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट इस रीजन के अंदर बनाए थे, किस तरीके से भारत अपना डिफेंस करना चाह रहा था, इन सारी चीजों को मैं शुभेंद्र चौहान डिटेल में आप लोगों के साथ में चर्चा करूंगा। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में S R C ten Telegram group के ऊपर जुड़ सकते हो, मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको हमें मिल जाएगी। आगे बढ़ने से पहले एक सवाल आप लोगों से पूछना चाहूंगा, इनमें से कौन सा प्रोटेक्टेड एरिया arunachal प्रदेश में लोकेटेड नहीं है? आपके ऑप्शन है Pakke tiger reserve, Kameng national park, Dibang wildlife sanctuary या नन ऑफ दिस। सही जवाब नीचे कमेंट के अंदर दोगे, जो सही जवाब देगा ना उसके कमेंट के ऊपर मैं हार्ट दूंगा। इसके अलावा UPSC सीएससी की तैयारी करना इंडिया के टॉप एजुकेटर्स है। अगर आप लोगों को offline classes के अंदर पढ़ना है तो आप लोगों के पास में अच्छा मौका है। Unacademy अब केवल ऑनलाइन नहीं रहा, Unacademy अब ऑफलाइन भी आ चुका है। दिल्ली के करोलबाग, मुखर्जी नगर के अंदर, प्रयागराज के सिविल लाइंस के अंदर ऑलरेडी हमारे सेंटर खोले जा चुके हैं, जहां पर इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आप लोगों को offline classes के अंदर पढ़ाएंगे। C SET, essay writing, current affairs, GS, इन सारी चीजों की कंप्रहेंसिव तैयारी आपको कराई जाएगी। इवन कॉमन ऑप्शनल कोर्सेज भी आप लोगों के कवर किए जाएंगे। आप लोगों को वन ऑन वन मेंटरशिप दी जाएगी, आपको टेस्ट दिया जाएगा, स्टडी मटेरियल दिए जाएंगे। यानी कि एक बार आपने Unacademy ज्वाइन कर लिया, उसके बाद UPSC सीएससी के अंदर और कोई खर्चा करने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने एक लिंक दी हुई है, उस लिंक को क्लिक करना, उसे फिल आउट करना, हमारी टीम आपको रीच आउट करेगी और कंप्लीट गाइडेंस आप लोगों को देगी आपकी प्रिपरेशन के लिए भी। इवन आपको कई सारे study material free of cost मिलेंगे, जैसे जितने भी करंट अफेयर्स होते हैं ना, उनकी मंथली मैगजीन आती है, हर महीने के करंट अफेयर्स जो हम लोग कवर करते हैं उन सारे करंट अफेयर्स को एक जगह पे कंपाइल कर दिया जाता है। अगर आप वो पीडीएफ लेना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर और नीचे कमेंट के अंदर मैंने एक लिंक पिन कराई है, उस लिंक को फिल आउट कर देना। इसके अलावा दोस्तों Unacademy एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसको टॉपर द्वारा रिकमेंड किया गया है। कई सारे बच्चे जो हैं वो Unacademy के ऊपर जुड़ रहे हैं और इवन पिछले साल के toppers Unacademy से निकले हुए हैं। टॉप टेन में चार बच्चे, टॉप ट्वेंटी के अंदर दस बच्चे Unacademy से देखने को मिल रहे थे। और ये बच्चे केवल इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम या टेस्ट के बच्चे नहीं है, बल्कि हमारे प्लेटफॉर्म के ऊपर पढ़े हुए बच्चे हैं। चलिए अब दोस्तों समझने का प्रयास करते हैं यहाँ पे हुआ क्या है। देखो हुआ ऐसा है कि चाइना के फॉरेन मिनिस्टर द्वारा ऑफिशियल ये स्टेटमेंट दिए गए हैं कि जो भारत सरकार द्वारा बारह hydro power project Arunachal Pradesh के अंदर ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर बनाए जा रहे हैं वो इलीगल है, इनवैलिड है। चाइना का कहना ऐसा है कि arunachal प्रदेश, क्योंकि चाइना इसके ऊपर क्लेम करता है इस रीजन के ऊपर, हालांकि चाइना का है नहीं है, चाइना का कहना है कि arunachal प्रदेश सदर्न तिब्बत है और जब भारत यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट बना रहा है तो वो इलीगल है और इनवैलिड है। चाइना के ये कहने के पीछे केवल एकमात्र कारण ये नहीं है कि arunachal प्रदेश में ये इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट बन रहे हैं या हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बन रहे हैं, चाइना arunachal प्रदेश के ऊपर क्लेम करता है, बल्कि जो रियल रीजन है वो ये है कि चाइना के करोड़ों रुपए का इन्वेस्टमेंट डूबता हुआ दिखाई दे रहा है। अदरवाइज भारत सरकार द्वारा arunachal प्रदेश के अंदर कई सारे और इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट भी डेवलप किए जा रहे हैं। इवन चाइना खुद भारत के बॉर्डर वाले इलाकों के अंदर इसी तरीके से इलीगल और इनवैलिड इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट डेवलप करता है। फॉर एग्जाम्पल इधर अक्साई चीन वाला इलाका है जहां पर देपसांग प्लेन और बाकी सारे रीजन के अंदर चाइना ने कई सारे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट और इवन कई सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जो है वो डेवलप किए हुए हैं। अब बात करते हैं कि भाई चाइना को दिक्कत हो क्या रही है, उसको समझने से पहले ये समझो कि चाइना का प्लान क्या था। इसे कहा जाता है वाटर वॉल प्लान। चाइना का वाटर वॉल प्लान ये कहता है कि ब्रह्मपुत्र नदी है, जानते हो आप, पहले ब्रह्मपुत्र नदी को समझ लेते हैं तो आपको वाटर वॉल प्लान और अच्छे से समझ में आएगा। ब्रह्मपुत्र नदी निकलती है ऊपर चेमयांगडुंग ग्लेशियर से, चेमयांगडुंग ग्लेशियर कैलाश पर्वत पे है, फिर वहां से ये तिब्बत के अंदर फ्लो करती है। जब ये तिब्बत में फ्लो करती है ना तो वहां पर पानी बहुत ज्यादा नहीं है, मतलब एक बहुत पतली सी स्ट्रीम के रूप में ब्रह्मपुत्र नदी यहां पर फ्लो करती है और ये जितना भी पानी आता है तिब्बत में ये ग्लेशियर से आता है। और यहां पर ब्रह्मपुत्र नदी को यालुंग जेंगपो कहा जाता है या जेंगपो कहा जाता है। ये जो यालुंग जेंगपो है, यही यालुंग जेंगपो तिब्बत के अंदर इंडिया की बॉर्डर के पैरेलल चलने के बाद ग्रेट कैनियन से अचानक यू टर्न लेती है और भारत के अंदर एंटर करती है नामचा बरवा जो पर्वत है उसके पास से, और फिर arunachal प्रदेश के अंदर यही ब्रह्मपुत्र नदी सियांग कहलाती है।
यही सियांग ढेर सारे डिपॉजिट लेके आती है क्योंकि ये ऊपर पहाड़ से अचानक से नीचे गिर रही है तो, तो यहाँ पर ढेर सारी मिट्टी जमा करती है। वही यहाँ पर और भी कई सारी ट्रिब्यूटरी इसी ब्रह्मपुत्र नदी के अंदर जुड़ जाती है, जिसमें आपको मानस, लोहित, दिहांग, दिबांग ऐसी कई सारी नदियां देखने को मिलेंगी। ये नदियां जब ब्रह्मपुत्र नदी के अंदर जुड़ती है तो ब्रह्मपुत्र नदी की चौड़ाई बढ़ती जाती है और फिर मेजर पानी ब्रह्मपुत्र के अंदर आपको आसाम के अंदर देखने को मिलता है। कई सारे रीजन के अंदर ब्रह्मपुत्र की चौड़ाई 10 किलोमीटर से ज्यादा हो जाती है क्योंकि मिट्टी भी ज्यादा है, डेप्थ कम है और पानी बहुत सारा। मतलब तिब्बत के अंदर पानी का जो मेन सोर्स है वो क्या है? ग्लेशियर। पर यहां पर देखें इंडिया में ब्रह्मपुत्र नदी के अंदर पानी का जो मेन सोर्स है वो है रेनफॉल, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन के अंदर मॉनसून के बे ऑफ बंगाल वाले ब्रांच के डायरेक्ट आने की वजह से काफ़ी सारी बारिश होती है। इस कारण से इस रीजन के अंदर कई सारा पानी इकट्ठा होता है और ब्रह्मपुत्र नदी की कई सारी ट्रिब्यूटरीज बन जाती हैं और यही ट्रिब्यूटरीज ब्रह्मपुत्र नदी के लिए एक मेजर वाटर का सोर्स देखने को मिलती है। मतलब इंडिया में मेजर पानी का सोर्स है मॉनसून और तिब्बत के अंदर इसी ब्रह्मपुत्र नदी का मेजर पानी का सोर्स है ग्लेशियर। अब चाइना का प्लान क्या है? चाइना का प्लान ये है कि जब भारत में या फिर पूरे इस एरिया में गर्मी पड़े तो गर्मी पड़ती है तब बारिश तो होती नहीं है। ऐसी कंडीशन में ये जितनी भी ट्रिब्यूटरी है ये सब छोटी हो जाती है, ज़्यादा पानी यहाँ पर मिलता नहीं है। और ब्रह्मपुत्र नदी के लिए मेन पानी का सोर्स होता है ग्लेशियर से, क्योंकि गर्मी के समय पे ग्लेशियर ज़्यादा पिघलेगा। तो चाइना ने यहाँ पर कई सारे डैम बनाए हुए हैं, आप क्लियरली यहाँ पर देख सकते हो। चाइना ने प्लान किया था इस रीजन के अंदर मेडोंग डैम और भी कई सारे डैम आपको ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर चाइना द्वारा इस रीजन के अंदर डेवलप होते हुए दिखाई देंगे। कुछ डैम ऑलरेडी ऑपरेशनल हैं, कुछ डैम प्लान्ड है और कुछ डैम अंडर कंस्ट्रक्शन है। आप क्लियरली उन्हें यहाँ देख सकते हो। चाइना का इन डैम को लेके प्लान ये था कि जब गर्मी का समय आए, जिस समय पर ब्रह्मपुत्र नदी के लिए मेन पानी का सोर्स ग्लेशियर हो, उस समय पर इन डैम के माध्यम से पानी रोक दिया जाए। तो फिर क्या होगा, इस रीजन के अंदर ब्रह्मपुत्र नदी का पानी नहीं आ पाएगा, पानी बहुत कम मिलेगा, जिसके कारण से यहां पर सूखा पड़ेगा। कब? गर्मी के समय। फिर गर्मी के जस्ट बाद भारत में आ जाती है बारिश। जैसे ही बारिश का समय आता है तो आप लगातार यहां पर देख सकते हो आसाम के अंदर ऑलरेडी फ्लड आते ही हैं। चाइना ने यह प्लान किया है कि उस समय पर जब बारिश का समय आ जाए तो उस समय पर इस डैम का पानी जो गर्मी के समय पर इकट्ठा किया हो उसे छोड़ दिया जाए, क्योंकि इंडिया में इस समय पर पहले ही पानी ज़्यादा है, बाढ़ की स्थिति डेवलप हो रही है, तो वो बाढ़ और ज़्यादा ग्रेव हो जाएगी, ज़्यादा लोगों की हानि होगी, जान मान की हानि होगी। और इस तरीके से चाइना जो है वो अपने वाटर वॉर प्लान को चलाता है, जिसके अंदर चाइना का प्लान इस चीज़ को ऑपरेशनल करना है जब भी भारत और चाइना के बीच में युद्ध हो जाए तो।
ये चाइना की पूरी प्लानिंग यहाँ पर देखने को मिलती है। ऐसी कंडीशन में भारत ने अपनी सिक्योरिटी के लिए बारह अलग अलग हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट इस रीजन के अंदर डेवलप करने का प्रयास किया और उसके लिए कई सारे प्रोजेक्ट ऑलरेडी पास कर दिए गए हैं। लगभग बारह से ज्यादा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट ब्रह्मपुत्र नदी और उनकी ट्रिब्यूटरी के ऊपर डेवलप किए जा रहे हैं। अब इस डैम से क्या फायदा होगा भारत को? देखो सीधी सी चीज है, जब बाढ़ का समय आएगा, जब मानसून का समय आएगा, जिस समय पर ऑलरेडी इंडिया में बाढ़ आ रही होती है, उस समय पर हम क्या करेंगे, पानी स्टोर कर लेंगे। चाइना भी वहां से छोड़ेगा तो वो वाला पानी भी हम स्टोर करके रख लेंगे, सारा पानी यहाँ पे स्टोर हो जाएगा। फिर जब गर्मी का समय आएगा, जब ब्रह्मपुत्र नदी सूखेगी और चाइना वहां पर पानी नहीं रोकेगा, तब हम धीरे धीरे करके ये वाला पानी जो है वो छोड़ने लग जाएंगे। और ऑलरेडी अगर चाइना इस वाटर वॉर प्लान को यूज ना भी करे, अब आप कहोगे सर ये तो करोड़ों रुपए का नुकसान है, अगर चाइना ने इस वाटर वॉर प्लान को यूज नहीं किया तो नुकसान नहीं है। ऑलरेडी आसाम वाले रीजन के अंदर बाढ़ आती है, तो उस बाढ़ को रोकने के लिए भी और कई सारे लोगों को राहत देने के लिए भी, इस पानी को रेगुलेट करने के लिए भी हम लोगों को डैम की जरूरत है ही सही। इसलिए भारत इस रीजन के अंदर कई सारे डैम जो है वो डेवलप कर रहा है, जो कि अलग अलग ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरी के ऊपर भी है और ब्रह्मपुत्र के ऊपर भी है। तो ये चीज यहां पर देखने को मिल रही है, जिसके कारण से अब चाइना का जो ये इतने सारे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो चाइना ने बनाए हैं वो बिल्कुल विफल हो जा रहा है, क्योंकि कोई काम ही नहीं रहेगा इनका। अगर China Water War प्लान को यूज भी करेगा तो भारत के पास में प्रॉपर डिफेंस अवेलेबल होगा। इसलिए चाइना कह रहा है कि भाई चाइना इस कॉन्टेस्टेड रीजन के अंदर, भारत इस कॉन्टेस्टेड रीजन के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जो है वो डेवलप नहीं कर सकता। इस तरीके की बातें जो है वो चाइना द्वारा की जा रही है। हालांकि भारत का ये जो डैम प्रोजेक्ट है, ये इसके अंदर भी कई सारे इश्यूज हम लोगों को दिखाई देते हैं। मेनली इन्वायरमेंटल इश्यूज हैं, क्योंकि ऑब्वियसली डैम बन रहे हैं, डैम बनेंगे तो इन्वायरमेंट के कंसर्न जो है वो आएंगे। और खास रूप से arunachal प्रदेश वाले रीजन के अंदर डैम बन रहे हैं, क्योंकि arunachal प्रदेश के अंदर डैम बन रहे हैं तो इस रीजन के अंदर कई सारे प्रोटेक्टेड एरिया हैं, जैसे आपको दिबांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और मानस, दिहांग, दिबांग, दिब्रू साइखोवा, ये सब इसी ब्रह्मपुत्र नदी के बेसिन के अंदर आते हैं। ऐसी कंडीशन में इन सब के ऊपर खतरा बन जाता है, ऐसा कई सारे एनवायरमेंटलिस्ट का कहना है। I hope ये सारी बातें आपको समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे साथ से कमेंट करना। UPSC सीएसई की तैयारी करना, इंडिया के टॉप एजुकेटर से offline classes के अंदर जुड़ना है तो आप लोगों के पास में अच्छा मौका है। Unacademy अब केवल ऑनलाइन नहीं रहा, Unacademy अब ऑफलाइन भी आ चुका है। दिल्ली के करोलबाग मुखर्जी नगर के अंदर, प्रयागराज के सिविल लाइंस के अंदर ऑलरेडी हमारे सेंटर्स खोले जा चुके हैं। अगर आपको हमारा सेंटर देखना है तो इस वीडियो को एंड तक देखना।